फ्री सब्सक्राइब कीजे जवाबी बाबा चैनल को और बेल आइकन को दबाएं रोज पाएं आसम नौलेज विडियोज तो दोस्तो प्लाटफोर्म क्या होता है रेलवे प्लाटफोर्म अपने सुना होगा ट्रेन प्लाटफोर्म पे आती है एक रेल ट्रैक को पकड़के चलती है अपनी पत्री को पकड़के चलती है पत्री से दोदरनी होती है और सिर्फ प्लाटफोर्म पे रुखती है और प्ला run a particular software a particular application कि वो इसी platform पे चलेगा ठीक है सीधे लबजों में any hardware और software और combination of hardware and software which is used to host a particular service और an application तो कुल में लाके सम्झाने के लिए platform का मतलब हो गया hardware, software and a set of instructions that all work collectively hardware, software, software का मतलब आप एक particular operating system कहलो and instructions यह सारी की सारी चीज़े एक साथ काम करती है जिससे के एक जो object code है वो execute हो सके है वो चल सके ठीक है for example, Microsoft के जितने यह offices है, office वाली जो applications है word हो गया, powerpoint हो गया, outlook हो गया इनको चलने के लिए एक platform चाहिए, वो platform क्या है? Windows operating system और अगर iOS में चलेंगी तो iOS का उसका एक version अलग है that particular version is designed for iOS लेकिन it needs that platform कोई particular application जैसे के लोग applications बनाते रहते हैं, apps बनाते रहते हैं they design and develop the app to run on a particular operating system बोलते हैं न के यह iOS पर चलेंगी है, iOS की app है तो iOS वहाँ पर क्या हो गया? उसका platform है कोई application सिर्फ Android पर चलती है तो यह उसका platform है तो यह मैंने समझाने के लिए example यूज किया तो आप समझ गया होँगे high level platform का मतलब क्या होता है इस तरी की क्या क्या क्यूं कैसे वाले वीडियो में जवाब भी आप चैनल पर बनाता रहता हूँ अगर आपको अच्छा लागए तो like भी करते हैं, subscribe भी करते हैं मुलाकात होगी अपने अगले वीडियो में, see you in the next one, thank you